हेलो चैंपियंस, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे हैं। दोस्तों मैं पीके मिश्रा आपका LETS SCORE100 में welcome करता हूं। दोस्तों लास्ट वीडियो में हम लोगों ने पढ़ा what are the seven key features of federalism, उसी पे ये टॉपिक बेस्ड है। हमारा जो आज का टॉपिक है, हमारा जो आज का टॉपिक है वो टॉपिक का नाम है what makes India a federal country. दोस्तों ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस टॉपिक से हमारे फाइव मार्कर आते हैं, थ्री मार्कर आते हैं, टू मार्कर आते हैं एंड वन मार्कर आते हैं। इसका मतलब ये हुआ इस टॉपिक का each and every line and paragraph is very very important. तो आइए इसी के साथ हम लोग शुरू करते हैं। हमारा टॉपिक है what makes India a federal country. दोस्तों हम लोगों ने जो पिछली वीडियो में देखा था, हमारी एनसीईआरटी में दिया भी है कि there are seven key features of federalism. ये सेवन की फीचर्स याद करने में कभी-कभी चैलेंज आता है, बट अगर इसे हम थ्री टू टू के फॉर्मूले से याद करें तो बहुत आसानी से लर्न हो जाएगा। आइए देखते हैं, क्योंकि अगर ये सेवन की फीचर्स हमारी इंडिया इंडियन जो गवर्नमेंट है वो फुलफिल करती है तो इसका मतलब इंडिया फेडरल कंट्री है। तो आइए देखते हैं ये सेवन की फीचर्स कौन-कौन से हैं। सो, हम जैसे हमने बात किया कि three two two, there are total seven, three two two is equal to seven. तो पहला हमारा होगा, पहला हो गया, हम लोगों ने ये पढ़ा है कि टू और टू और मोर लेवल लेवल्स फेडरलिज्म की फर्स्ट फीचर है there are two और मोर लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट। तो टू और मोर लेवल हो गया पहला फीचर। अब हम टू और मोर लेवल की गवर्नमेंट होगी तो जाहिर सी बात है जितने लेवल की गवर्नमेंट होगी उनका ज्यूरिसडिक्शन भी अलग होगा। टू और मोर लेवल से हमने क्या निकाल लिया, ज्यूरिसडिक्शन, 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 राइट। अब ये ज्यूरिसडिक्शन आता कहां से है? ये जो टू और मोर लेवल की गवर्नमेंट्स होती है उन, उन सबका अलग-अलग ज्यूरिसडिक्शन होता है, मीन्स सबकी अलग-अलग पावर्स होती हैं। अभी हम लोग उस ज्यूरिसडिक्शन में सब्जेक्ट के बारे में पढ़ेंगे, जैसे यू, कि यूनियन गवर्नमेंट के क्या सब्जेक्ट हैं, स्टेट गवर्नमेंट्स के क्या सब्जेक्ट हैं, राइट, वो लोग हम, हम पढ़ने वाले हैं। तो अब ज्यूरिसडिक्शन आ गया, तो ज्यूरिसडिक्शन, ज्यूरिसडिक्शन कहां से आता है? Jurisdiction is clearly specified in the constitution. तो हम इसको तीसरा पॉइंट निकाल लेंगे, दूसरे पॉइंट से हम तीसरा पॉइंट निकाल लेंगे, ज्यूरिसडिक्शन स्पेसिफाइड। आप लोग specified, jurisdiction is clearly specified in constitution, short में लिखते हैं इन कॉन्स्टिट्यूशन। तो ये हो गया थ्री पॉइंट्स। टू और मोर लेवल हो गया, टू और मोर लेवल का उसका ओन ज्यूरिसडिक्शन होता है और jurisdiction is specified in the constitution. तीन पॉइंट्स हमें ऐसे लर्न हो गए। चौथा पॉइंट क्या है? चौथा पॉइंट है हमारा fundamental fundamental provisions. Fundamental provisions जैसे हम लोगों ने पढ़ा था कि जो हमारी कॉन्स्टिट्यूशन के फंडामेंटल प्रोविजंस हैं that can not be changed unilaterally, ये भी तो फेडरलिज्म का एक फीचर भी है, राइट। तो चौथा ही हो गया। और पांचवा क्या होता है? पांचवा बहुत ही सिंपल है, फिफ्थ वाला बहुत ही सिंपल है, courts, C O U R T S, courts. तो बेसिकली तीन हम लोगों ने ये याद किया, पहला लिया, पहले से दूसरा निकाला, दूसरे से तीसरा निकाल लिया, चौथा हो गया हमारा फंडामेंटल प्रोविजंस, पांचवा हमारा हो गया कोर्ट्स। कोर्ट्स का क्या फंक्शन होता है फेडरलिज्म में? फेडरलिज्म में कोर्ट का फंक्शन होता है कि court will interpret the constitution and powers and functions of each level of the government. तो चौथा और पांचवा ऐसे याद हो गया। अब बचे दो। सिक्स्थ हमारा, सिक्स्थ सिक्स्थ फीचर क्या है? सोर्सेस ऑफ रेवेन्यू। जो सोर्सेस ऑफ रेवेन्यू होगा each level of the government का, वो भी कॉन्स्टिट्यूशन में ही स्पेसिफाइड है। तो सिक्स्थ हमारा ये हो गया, राइट। और सेवंथ क्या हो जाएगा? सेवंथ हमारा हो जाएगा डुअल डुअल ऑब्जेक्टिव। जो फेडरलिज्म है, फेडरलिज्म का डुअल ऑब्जेक्टिव, डुअल ऑब्जेक्टिव क्या है फेडरलिज्म का? फेडरलिज्म का डुअल ऑब्जेक्टिव है एकोमोडेशन ऑफ रीजनल डाइवर्सिटी, क्योंकि आप लोग जानते हैं हमारी कंट्री बहुत ही वास्ट है, हर रीजन की अलग ज्योग्राफी है, अलग कल्चर है, अलग रिलीजन है, अलग लैंग्वेज है। तो जो फेडरलिज्म है वो ड्यूअल ऑब्जेक्टिव को फुलफिल करता है। Means it can, in federalism we can easily accommodate regional diversity. हमने सक्सेसफुली उसे किया भी है, जो कि श्रीलंका वाले नहीं कर पाए। अच्छा, दूसरा ऑब्जेक्टिव क्या है? Remaining united, promoting national unity. अब देखो इंडिया इतना बड़ा होने के बावजूद, श्रीलंका से तो काफी बड़ा है, आप लोग जानते हैं, इतना बड़ा होने के बावजूद भी श्रीलंका जैसी प्रॉब्लम हमें कभी कभार थोड़ी बहुत प्रॉब्लम होती है, बट हमारे लीडर्स ने पहले भी संभाला है, आज भी संभाल लेते हैं। सो, क्या हुआ? Promoting national unity. अब इन सेवन की फीचर्स के बेसिस पे हम लोग देखेंगे कि हमारी कंट्री फेडरल है या नहीं है। आइए देखते हैं वन बाय वन। उससे पहले हम लोग थोड़ा सा कुछ बैकग्राउंड देख लेते हैं। तो हमारा पहला पॉइंट है, India had emerged as an as an independent nation after a painful and bloody partition.
बेसिकली आप लोग अच्छे से जानते हो कि at the time of partition हमारी कंट्री का जब बंटवारा हुआ था, भारत वो पहले, पहले वो पाकिस्तान, पहले वो भारत ही था जो आज पाकिस्तान है। हमारी कंट्री का जब बंटवारा हुआ तो बहुत ज़्यादा खून खराबा हुआ था। इट वाज रियली पेनफुल। खुशी भी थी बट गम भी था, because people were being killed, right. दूसरा हम लोग देखते हैं, soon after independence several princely states became a part of the country. Actually when India was under British regime तो दो तरह के प्रोविंसेस होते थे। एक प्रोविंस वो होता था जिन पे ब्रिटिशर्स डायरेक्टली खुद रूल करते थे, राइट। दूसरे टाइप के स्टेट्स, दूसरे टाइप, टाइप के स्टेट्स ऐसे होते थे जिन पे ब्रिटिशर्स डायरेक्टली रूल नहीं करते थे, अपने एक पपेट को बिठा देते थे। तो उसे बोलते भाई देख, जो भी हम कहेंगे, जो हमारे इंस्ट्रक्शन होंगे वो तुझे माननी होगी। अगर तुझे अगर एक्सेप्ट है तो ठीक है, तो किंग बना रहा है, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। एंड कुछ certain amount of taxes and gifts वगैरह देते रहना और तुम वहां पे किंग बने हो। बट ये वास्तव में किंग होता नहीं था, ये पपेट होता था, यानी ब्रिटिशर्स जो कहते थे उनको, उन प्रिंसली स्टेट्स को वो सारी बातें माननी पड़ती थी। लेकिन जब 1947 जब इंडिया को आजादी मिली, जब ब्रिटिशर्स जाने लगे, तो उन्होंने एक और झगड़ा लगाने का काम किया। उन्होंने क्या किया, उन्होंने बोला प्रिंसली स्टेट्स को, इधर you go to Pakistan और you go with remain with India और you become an independent country. देखो कितनी मतलब उलझाने वाली चीज है। तो ये बहुत बड़ी एक प्रॉब्लम ये भी हो गई थी प्रिंसली स्टेट्स की, राइट। आइए थर्ड पॉइंट देखते हैं। The constitution declared India as a union of states. इसमें वन मार्कर क्वेश्चन आता है कि कॉन्स्टिट्यूशन में क्या इंडिया को फेडरल कंट्री बोला गया है? नहीं, इसे आप प्लीज इसे आप लोग ध्यान दीजिए और याद ही कर लीजिए कि constitution declares India as a union of states, right. Although, although it did not use the word federation, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में इंडिया को फेडरेशन नहीं बोला गया, क्या बोला गया है? यूनियन ऑफ स्टेट्स। प्लीज इसे याद रखिए, वन मार्कर में आ सकता है, फोर ऑप्शन आप लोगों को दे दिया जाएगा तो बड़ा कंफ्यूजिंग हो जाता है उस टाइम पे। तो कॉन्स्टिट्यूशन क्या डिक्लेयर करता है इंडिया को? A union of states, right. Now the Indian Union is based on the principles of federation. हालांकि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में इंडिया को फेडरेशन डिक्लेयर नहीं किया गया, बट हमारी कंट्री में जो, जो भी हमारी कंट्री की गवर्नेंस की जो भी फीचर्स हैं वो फेडरेशन की, फेडरल गवर्नमेंट की प्रिंसिपल पे बेस्ड हैं, वो जो हम लोगों ने साथ भी देखी थी। अच्छा, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज आप लोगों से शेयर करनी थी कि अगर इस इस टॉपिक पे फाइव मार्कर क्वेश्चन बनेगा तो क्या बनेगा, आइए एक बार इसे देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन तो यही हो सकता है, एग्जामिन और डिस्कस, एग्जामिन और discuss what makes India a federal country. या दूसरा क्वेश्चन बन सकता है, Explain the Indian Union is based on the principles of federalism. या ये इस तरीके से भी आ सकता है, the Indian Union is based on the principles of federalism, explain, discuss और कमेंट, किसी भी फॉर्म में आ सकता है। तब आप लोगों को पूरे सेवन के सेवन पॉइंट्स लिखने होंगे if it comes as five marker, right. इसमें थ्री मार्कर्स भी बनेंगे, उसे बाद में देखते हैं, अभी आगे बढ़ते हैं। So the principles of federalism क्या क्या है, आइए देखते हैं। पहला है the constitution originally provided for a two tier two tier system of government. इसे हम लोग अच्छे से जानते हैं कि ओरिजिनली हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में केवल टू लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट्स थी, एक यूनियन और central government for the entire country, and दूसरी क्या थी, प्रोविंशियल और प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स, जिसे हम लोग स्टेट गवर्नमेंट्स बोलते हैं, राइट। आइए देखते हैं। So the constitution originally provided for two tier system of government. जैसा कि आप लोग जानते हैं, the union government और the central government, what will call the central government and representing the union of India. Central government पूरी होल कंट्री को रिप्रेजेंट करती है एंड द स्टेट गवर्नमेंट्स, हम लोग से जानते हैं, पिछले टॉपिक में भी पढ़ा था, राइट। आइए आगे देखते हैं। लेटर इन 1992, 1992 में लोकल सेल्फ गवर्नमेंट का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस हुआ। उसके बाद जो हमारी पंचायत हैं या जो हमारी म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन है उसका कॉन्सेप्ट हमारी कंट्री में आया एंड कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट किया गया। नाउ हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में 1992 से आज तक थ्री टीयर्स ऑफ गवर्नमेंट हो गए हैं, central government, various state governments and regional, basically local self governments हम लोग बोल सकते हैं। रूरल एरियाज में पंचायत हैं एंड अर्बन एरियाज में भी है municipal corporations, right. So later a third tier of federalism it was done in 1992। आप लोग इसे याद रख लीजिए, 1992 में हुआ था। हमारे हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट किया गया था to include this third tier of federalism was added in this in the form of panchayats, panchayat for rural areas and municipal corporations in urban areas, right. Now हमारा अब अगर हम इसको देखें कि तो क्या इंडिया एक फेडरल कंट्री है? जी हाँ, इंडिया एक फेडरल कंट्री है। क्यों क्यों है फेडरल कंट्री? क्योंकि फेडरलिज्म की वेरी फर्स्ट फीचर होती है there are two or more levels of the government. तो originally we had two level of the government, now we have three tiers of the government. This is why we can say that India is a Federal country, right? Now second point, 7 key features में एक हम लोगों ने देख लिया, उस पैरामीटर पे हमारी कंट्री उस पैरामीटर को फुलफिल करते हैं। हम लोग सेकंड पॉइंट देखते हैं। सेकंड पॉइंट क्या है हमारा? सेकंड पॉइंट है हमारा these different tiers, basically 2 और 3 होता है, तो अब हम now we have, originally we were 2, we had 2, now we have 3, right? So these different tiers means these 3 tiers of the government enjoy separate jurisdiction. कोई लड़ाई वाली बात नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशन में क्लियरली मेंशन्ड है, स्पेसिफाइड है कि सेंट्रल गवर्नमेंट क्या काम करेगी, स्टेट गवर्नमेंट क्या काम करेगी, and municipal corporations and panchayats क्या काम करेंगी, यानी उनकी क्या ड्यूटीज होंगी, क्या फंक्शंस होंगे। आइए देखते हैं। The constitution clearly, clearly provided a threefold distribution of legislative powers between the union government and various state governments. And it has, जैसा कि आप लोग ऑलरेडी जानते हैं, it has 3 lists. और ये 3 लिस्ट कौन-कौन सी हैं हम आगे की अगली स्लाइड में देखते हैं, बट आप लोगों को तो याद ही है, आप लोग पिछली क्लासेस में भी आप लोगों ने पढ़ा था। यह है union list, state list and concurrent list. So let's move to the next slide. And now next slide talks about the powers of these governments. And ये powers union list, state list and concurrent list में दी हुई है। आइए देखते हैं। So union list, union list में ऐसे सब्जेक्ट्स आते हैं जो नेशनल इंपॉर्टेंस यानी हमारी पूरी कंट्री के लिए बहुत जरूरी है। आइए देखते हैं। अच्छा, उससे पहले थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, ये भी आप लोग याद रखिएगा। ओरिजिनली, ओरिजिनली हमारी इस, इसमें पहले 97 यूनियन लिस्ट में पहले 97 सब्जेक्ट्स थे, अब ये 100 सब्जेक्ट्स हो गए हैं। इसे भी आप लोग याद रखेंगे तो आपका आंसर इफेक्टिव हो जाएगा। Earlier we had 97 subjects in union list, now we have 100 subjects. तो यूनियन लिस्ट इंक्लूड्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके एमसीक्यूज में भी आ सकता है, subjects of national importance such as defence of the country, foreign affairs, banking, communication and currency. तो एक क्वेश्चन आता है कि यार ये जो टॉपिक्स हैं, ये जो यूनियन लिस्ट में सब्जेक्ट्स हैं, इनको यूनियन लिस्ट में ही क्यों रखा गया और उस पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ही क्यों लॉ बना सकती है? उसका जवाब सेकंड पॉइंट में है। They are included in this list because we need a uniform policy on these matters throughout the country. चलिए एक सिचुएशन इमेजिन करते हैं। मध्य प्रदेश की अपनी करेंसी है, उत्तर प्रदेश की अपनी करेंसी है, केरला की अपनी करेंसी है, मणिपुर की अपनी करेंसी है। क्या होगा? कोई यूपी से दिल्ली आया, दिल्ली की अपनी करेंसी है, कितना केओस हो जाएगा ना।
ऐसा लगेगा, मतलब कितनी, एक बार इमेजिन करके देखिए कितनी दिक्कतें होंगी। पहले आप, है ना, हो तो जाएगा, बट कितना अभी जो बहुत ही आसानी से चीज़ें हो जाती हैं, बहुत ही दिक्कत वाली बात हो जाएगी। एक तो करेंसी वाली बात हो गई, क्यों यूनिफॉर्मिटी जरूरी जरूरी है, करेंसी का एग्जाम्पल हमने देख लिया। दूसरा हम लोग देख सकते हैं फॉरेन अफेयर्स। <coughs> फॉरेन अफेयर्स, एक सिचुएशन इमेजिन करिए कि हर स्टेट जो फॉरेन की कंट्री से सबका अलग अलग तरह का रिलेशन, कितना ज़्यादा केओस हो जाएगा, मतलब कितना ज़्यादा हौच पौच हो जाएगा, बहुत ही चीज़ें उलझ जाएंगी। या मान लीजिए अगर डिफेंस की बात ली, अभी इंडियन मिलिट्री है, पूरी कंट्री इंडियन मिलिट्री है, इंडियन नेवी है and you know and Indian air force है, अभी सारी you know पूरे कंट्री की सेफ्टी uh, के लिए काम करती हैं, प्रोटेक्शन के लिए काम करती हैं। अगर हर स्टेट अपनी मिलिट्री रखे तो ज़रा इमेजिन करके देखिए कितनी केओटिक सिचुएशन होगी, कितनी अजीब सी सिचुएशन हो जाएगी। इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखने के लिए और हमारी सुविधा के लिए कॉन्स्टिट्यूशन, जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स थे वो काफ़ी समझदार थे, वो जानते थे इस चीज़ को कि बहुत ज़्यादा दिक्कतें होंगी। इन्हीं सब चीज़ों को समझ करके उन्होंने इन सब्जेक्ट्स को यूनियन लिस्ट में रखा हुआ है। डिफेंस हो गया, कंट्री, फॉरेन बैंकिंग। अब सपोज जैसे कि कम्युनिकेशन में हम लोग लेते हैं रेल ट्रांसपोर्ट या हाईवेज की बात करते हैं, अगर रेल ट्रांसपोर्ट और हाईवेज यूनियन लिस्ट में ना हो तो स्टेट गवर्नमेंट्स आपस में लड़ पड़ेंगी। जैसे कि रिवर वाटर की शेयरिंग को लेकर के आप लोग पढ़िएगा, रिवर वाटर की शेयरिंग को लेकर के स्टेट्स में डिस्प्यूट चलता रहता है। हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान एंड आंध्र प्रदेश का पढ़िएगा आप लोग, कृष्णा रिवर वाटर को लेकर आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, है ना, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटका का रिवर वाटर। तो ये बहुत ही समझदार थे हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स। आइए आगे बढ़ते हैं। तो ये हम लोगों ने देख लिया कि क्यों जरूरी है यूनियन लिस्ट में इन सब्जेक्ट को रखना। The union government alone can make the laws relating to the subjects mentioned in the union list. Union list में जितने भी सब्जेक्ट्स हैं, देखिए बेसिकली हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा, हम लोगों ने ये देखा कि कौन कौन से सब्जेक्ट्स यूनियन लिस्ट में हैं। टोटल देखो, टोटल हंड्रेड सब्जेक्ट्स हैं, इतना आप जानिए। पहले 97 थे और दो चार सब्जेक्ट्स आप याद भी रख लीजिए क्योंकि वन मार्कर में पूछ सकता है, mention two subjects of union list या फोर सब्जेक्ट्स ऑफ यूनियन लिस्ट, तो इतना याद होना चाहिए। हमारा क्या हो गया, बैंकिंग हो गया, करेंसी हो गया, करेंसी बैंकिंग दोनों एक हो गए, बैंकिंग करेंसी हो गया, उसके बाद नेशनल सॉरी डिफेंस हो गया और उसके बाद कम्युनिकेशन हो गया। तो इसको जरूर याद रखिए, इस पर वन मार्कर क्वेश्चन आ सकता है। नाउ अब हम लोग पढ़ेंगे स्टेट लिस्ट। अब जैसे कि यूनियन लिस्ट में हम लोग देखा, यूनियन लिस्ट पे केवल central government, government of India law बनाती है, राइट। स्टेट लिस्ट में पहले देख लेते हैं। स्टेट लिस्ट में पहले <clears throat> स्टेट लिस्ट में पहले 66 सब्जेक्ट्स थे, earlier there were 66 subjects, but अब इस समय 61 सब्जेक्ट्स हैं, यानी स्टेट्स की पावर को कम कर दिया गया। भारत सरकार, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की पावर और बढ़ा दिया गया, राइट। आइए देखते हैं स्टेट लिस्ट में क्या क्या है। State list contains subjects of state and local importance such as police, trade, commerce, agriculture and irrigation. Again state list के फोर सब्जेक्ट्स आप लोग जरूर याद कर लीजिए, वन मार्कर में आ सकता है। अब हम लोग देखते हैं ये जो पुलिस है या इरिगेशन है, इसको स्टेट लिस्ट में क्यों रखा। इसका सिंपल सा आंसर है, स्टेट लिस्ट में इसलिए रखा, हमारा देश एक, we are a huge nation और हर जगह की ज्योग्राफी बिल्कुल अलग है। नॉर्थ ईस्ट में चले जाइए, डिफिकल्ट टेरेन, प्लेन्स में तो ठीक है, साउथ में चले जाइए अलग ज्योग्राफी, राजस्थान में चले जाइए वहाँ की अलग डेमो, मतलब वहाँ की अलग ज्योग्राफी है। तो जो ज्योग्राफी हो है वो न केवल सॉइल टाइप को अफेक्ट करती है बल्कि रेन पैटर्न को भी अफेक्ट करती है। राजस्थान में बारिश देखो कितनी कम होती है, जबकि नॉर्थ ईस्ट में बारिश ही बारिश होती है, बिहार में हर साल बाढ़ ही बाढ़ आता है। इसलिए क्योंकि अब वहाँ की ज्योग्राफी अलग है तो वहाँ की क्लाइमेट अलग होगी, वहाँ का वेदर अलग होगा, इसलिए जानबूझ करके पर्पजली इन सब्जेक्ट्स को, इरिगेशन एंड एग्रीकल्चर को, अब इरिगेशन की फैसिलिटी हमारे हर स्टेट में यूनिफॉर्म नहीं है, कहीं कहीं पर तो इरिगेशन की फैसिलिटी आज भी नहीं है, रेन वाटर पे ही आ, वो क्रॉप्स डिपेंड करती हैं। राजस्थान में मिलेट ले लीजिए, ज्वार बाजरा राजस्थान पे, वो रेनफॉल पे ही डिपेंड करती है उसकी कल्टीवेशन, राइट। तो इसलिए इन टॉपिक्स जैसे पुलिस हो गया, अच्छा हर हमारे इंडिया में हर स्टेट की ना अपनी एक अलग प्रॉब्लम है और उस प्रॉब्लम को पर्टिकुलर स्टेट गवर्नमेंट ही अच्छे से समझ सकती है। तो जो भी कॉन्स्टिट्यूशन मेकर ने किया, मेकर्स ने किया है कि इस पुलिस को स्टेट सब्जेक्ट बनाया है, बहुत अच्छा किया है, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। So the state governments alone, state governments alone can make laws relating to the subjects mentioned in the state list. तो ये क्लियर हो गया कि भाई स्टेट लिस्ट में कितने सब्जेक्ट हैं। Earlier we had 66, now we have 61। और जो स्टेट लिस्ट में सब्जेक्ट्स हैं वो स्टेट लिस्ट में क्यों हैं, ये हम लोगों ने समझ लिया, क्योंकि वो हर स्टेट की अपनी एक अलग ज्योग्राफी है, हर स्टेट की अपनी एक कल्चर है, हर स्टेट के अपने एक अलग इश्यूज हैं, उसको स्टेट गवर्नमेंट ही बेहतर समझ सकती है। यूनिफॉर्म लॉज नहीं बनाया जा सकता उन चीजों को लेकर के, सबकी रिक्वायरमेंट्स अलग है हर स्टेट की। नाउ हमने यूनियन लिस्ट कर लिया, स्टेट लिस्ट कर लिया, अब हम लोग पढ़ेंगे कॉन्करेंट लिस्ट। कॉन्करेंट लिस्ट में पहले 47 सब्जेक्ट्स थे, देख लेते हैं। कॉन्करेंट लिस्ट में earlier we had 47 subjects, now we have 52 subjects. 47 नहीं है, ये हो गया है बढ़कर के 52। आप लोग इसे याद रख लीजिए। इस पे थ्री मार्कर क्वेश्चन बनता है। थ्री मार्कर क्वेश्चन क्या बनेगा?
How is, ध्यान से सुनिए, थ्री मार्कर क्वेश्चन क्या बनेगा, how is legislative powers divided between central government and state governments in India. तो आप union list, state list, concurrent list and residuary powers का मेंशन जरूर करेंगे। आइए कॉन्करेंट देखते हैं। Now concurrent list includes subjects of subjects of common interest to both the union government as well as the state government. यानी कॉन्करेंट लिस्ट में ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जिसमें जो लोकल इंपॉर्टेंस के भी हैं और जो नेशनल इंपॉर्टेंस के भी हैं। डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन इस पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी लॉज बना सकती हैं और पर्टिकुलर स्टेट गवर्नमेंट्स भी लॉज बना सकती हैं। बट कि यहां पे यह है कि अगर मान लीजिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भी उस टॉपिक पे लॉ बनाया और स्टेट गवर्नमेंट ने भी लॉ बनाया और दोनों की लॉ अगर क्लैश कर रहे हैं तो अपर हैंड किस लॉ का होगा? Government of India. क्यों? क्योंकि हमारी कंट्री में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स ने यूनिटी पे ज्यादा जोर दिया है और वो सही भी है। अगर ऐसा ना होता तो कभी-कभी आ, कुछ स्टेट्स आवाज उठाते हैं कि हमें एक अलग कंट्री बना दो, तो ऐसा करके हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स ने उसकी पॉसिबिलिटी ही खत्म कर दी है। आइए देखते हैं। अच्छा, ये कॉन्करेंट लिस्ट के चार सब्जेक्ट, इसको भी आप लोग याद कर लीजिए, वन मार्कर आ सकता है। आएगा तो वन मार्कर दो ही लिखना होगा, लेकिन सेफर साइड के लिए चार याद कर लीजिए, क्योंकि थ्री मार्कर में आपको एग्जाम्पल देने में काफी सहूलियत होगी। एजुकेशन हो गया। एजुकेशन एक ऐसा टॉपिक है जिसपे भारत सरकार भी कानून बनाती है, स्टेट गवर्नमेंट भी बनाती है। एजुकेशन हो गया, फॉरेस्ट हो गया, फॉरेस्ट, ट्रेड हो, ट्रेड यूनियंस हो गए, एंड मैरिजेस हो गई। अब मैरिज है तो एडॉप्शन भी होगा एंड सक्सेशन भी होगा। भाई मैरिज है, एडॉप्शन और सक्सेशन भी होगा, राइट। सो ये ऐसे टॉपिक्स हैं जिन पे स्टेट और state governments and government of India दोनों रूल्स एंड लॉज बना सकते हैं। Both the union as well as state governments can make laws on the subjects mentioned in the concurrent list. Now, third point is, if their laws conflict with each other, the union government will, the law made by the union government will prevail. ये कंट्री की यूनिटी बनाए रखने के लिए जरूरी भी है, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ऐसा कभी कोई काम नहीं करेगी या नहीं करना चाहेगी जो नेशन के इंटरेस्ट के अगेंस्ट हो। <coughs> Now we'll move to the next slide, and next slide talks about, हम लोगों ने यूनियन लिस्ट पढ़ लिया, स्टेट लिस्ट पढ़ लिया, कॉन्करेंट लिस्ट पढ़ लिया। <coughs> अब हम लोग रेजिड्यूरी पावर्स के बारे में पढ़ेंगे। देखिए कभी-कभी होता है, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बहुत पहले बना था, कितने साल हो गए लगभग, आप लोग देखिए ना, बहुत साल हो गए। तो उस समय आज जो टॉपिक्स, कुछ नए नए टॉपिक्स आ गए हैं, जैसे कि स्पेस टेक्नोलॉजी हो गई, साइबर लॉज हो गए, लोगों के यू नो इतना इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी हो गई। तो जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बन रहा था ये टॉपिक्स नहीं थे, तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स बड़े ही दूरदर्शी थे, उनको पता था यार कि फ्यूचर में कुछ न कुछ ऐसी डेवलपमेंट्स होंगी जिन पे जिसको ओपन रखना बहुत ज़रूरी है, और उन्होंने भारत सरकार को इसके लिए चुना कि भाई जो नए नए टॉपिक्स आएंगे, राइट, क्योंकि कंप्यूटर्स तो उस समय आई थिंक उस समय तो थे ही नहीं कंप्यूटर्स, राइट, ये तो आ, अब आए हैं। तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स जो थे काफ़ी होशियार थे, दूरदर्शी थे, तो उनको पता था किस तरह का टाइम आएगा। आइए देखते हैं। तो बेसिकली रेजिड्यूरी सब्जेक्ट्स, ये रेजिड्यूरी सब्जेक्ट्स, इनका नंबर कोई नहीं है। रेजिड्यूरी सब्जेक्ट्स जितने भी नए टॉपिक्स आते जाएंगे वो रेजिड्यूरी में आ, शामिल होते जाते हैं। आइए देखते हैं सब्जेक्ट्स। अच्छा, सबसे पहले समझते हैं रेजिड्यूरी होता क्या है। Subjects which do not fall in union list, state list और concurrent list that come under residuary subjects. Subjects that do not fall fall in any of the three lists और सब्जेक्ट्स दैट केम अप, ध्यान दीजिए आप लोग, subjects that came up after the constitution was made, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन बनने के बाद। अब जैसे साइबर लॉज, उस समय तो इसका इसको केवल इमेजिन ही किया जा सकता था, राइट। साइबर लॉज हो गए, स्पेस टेक्नोलॉजी हो गई या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी हो गई। आप लोग प्लीज़ इसे याद कर लीजिए, कभी कभी आ जाता है कि वन मार्क का, तो बड़ा ईजी है। साइबर साइबर लॉज बने हैं, साइबर फ्रॉड्स होते हैं ढेर सारे, राइट। अकाउंट लोगों के दो मिनट में खाली हो जाते हैं, पता बाद में चलता है जब बैंक से कॉल आती है कि भैया आपका अकाउंट खाली हो चुका है, राइट। या साइबर बुलिंग हो गया, ढेर सारे लोगों की स्पेशली चिल्ड्रन की बुलिंग होती है, साइबर लॉज, है ना। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। According to our constitution the union government union government has the power to legislate on these residuary subjects. तो एक बार क्विकली रिवाइज करते हैं। हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा। हम लोगों ने यूनियन लिस्ट पढ़ा, स्टेट लिस्ट पढ़ा, कॉन्करेंट लिस्ट पढ़ा एंड रेजिड्यूरी पढ़ा, रेजिड्यूरी सब्जेक्ट्स पढ़ा या पावर्स पढ़ा। रेजिड्यूरी पे किस पे किसको राइट है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को। कॉन्करेंट पे state government and government of India दोनों को है। कॉन्फ्लिक्ट होने की स्थिति में भारत सरकार को रूल माना जाएगा। स्टेट लिस्ट जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, स्टेट गवर्नमेंट्स बनाएंगी, एंड यूनियन लिस्ट पे तो जाहिर सी बात है यूनियन गवर्नमेंट ही बनाएगी, राइट। हम्म अब हम लोग पढ़ने वाले बेसिकली जो क्वेश्चन हम लोगों ने डिस्कस किया था, थ्री मार्कर आएगा तो क्या आएगा? Describe और how legislative powers have been divided between central government and state governments in India. 3 marker होगा तो आएगा, तो इसमें आप फिर चारों लिस्ट आप लोग लिख दीजिएगा। <clears throat> ना हम लोग थर्ड पॉइंट करेंगे। तो हम लोगों ने देखा कि अब वही वाला 7 की फीचर्स में से क्या सेटिस्फाई कर रहा है, बिल्कुल सेटिस्फाई कर रहा है, क्योंकि हर लेवल की गवर्नमेंट, यानी चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट हो, चाहे स्टेट गवर्नमेंट हो, चाहे लोकल गवर्नमेंट हो, हर लेवल की गवर्नमेंट का पावर स्पेसिफाइड हो कॉन्स्टिट्यूशन में। तो हमारा क्या इंडिया फेडरल कंट्री है? यस, क्योंकि हर लेवल की गवर्नमेंट का पावर जो है कॉन्स्टिट्यूशन में स्पेसिफाइड है। तो इस पैरामीटर पे भी हमारी कंट्री खरी उतर रही है, इस पैरामीटर को भी हम लोग फुलफिल कर रहे हैं। थर्ड पॉइंट देखते हैं, we know that most federations that are formed by holding together. हम लोगों ने लास्ट वीडियो में पढ़ा था दोस्तों कि जो फेडरेशन होता है दो तरह के होते हैं, holding together and coming together. Holding together का एग्जाम्पल इंडिया है, इंडिया के अलावा दो और कंट्रीज का एग्जाम्पल हमारी बुक में दिया गया है। तो कौन कौन से होल्डिंग टुगेदर की दो और कंट्रीज हैं, होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन को प्रैक्टिस करने वाले कौन से और दो कंट्री हैं इंडिया के अलावा, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएँ, राइट। और जानते हैं आप लोग, ये जो हमारा कमिंग टुगेदर है, कमिंग टुगेदर में जो जो कंट्रीज हैं उसको याद करना है, ये जो हमारी एनसीईआरटी में तीन कंट्रीज का एग्जाम्पल दिया है कमिंग टुगेदर का, उसे याद करना बहुत ईजी है। हालांकि आप, आप सबको याद ही होगा, बट एक बार थोड़ा सा शेयर कर रहा हूं आप लोगों से। जैसे आप लोग जानते हैं होल्डिंग टुगेदर के एग्जाम्पल हम लोग हो गए, इंडिया हो गया, दो और कंट्रीज हैं जो आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बनाता, कमेंट बॉक्स में रिप्लाई करना है होल्डिंग टुगेदर का, राइट। कमिंग टुगेदर का जो तीन कंट्रीज हैं हम लोग जानते हैं, कमिंग टुगेदर के एग्जाम्पल याद करना बहुत ही आसान है। ये यूएसए के फॉर्मूले से आप याद कर सकते हो। आपको कमिंग टुगेदर का, और हम लोग जानते हैं ना कमिंग टुगेदर में क्या होता है कि ढेर सारे कॉन्स्टिट्यूएंट स्टेट्स, ढेर सारे स्टेट्स मिलकर के क्या करते हैं, सॉवरेंटी को पूल करते हैं और बट अपनी रीजनल आइडेंटिटी को बनाए रखते हैं। हम लोगों ने पिछले वीडियो में पढ़ा था ना, coming together holding together, right. Coming together का देखते हैं। <clears throat> कमिंग टुगेदर का अगर तीन एग्जाम्पल पूछ लेता है एग्जाम में वन मार्कर, तो हम लोग पहला जानते हैं यूएसए है। देखो यूएसए से ही निकल आएगा, USA United States of America हो गया, इसी में बाकी दो कंट्रीज के आंसर छिपे हैं। एक तो यू से क्या हो गया, United States of America, S से क्या हो गया स्विट्जरलैंड, ए से क्या हो गया ऑस्ट्रेलिया। तो बेसिकली यूएसए में ही छिपा हुआ है। तो कमिंग टुगेदर एग्जांपल हमारा याद करना बहुत आसानी से हो गया। कमिंग टुगेदर में कौन होगा, यूएसए, लिख लो, U stands for United States of America, S stands for Switzerland, A stands for Australia. खत्म, इजीली लर्न हो गया। <laughs> आइए देखते हैं। तो बेसिकली हम लोग ये लर्न कर रहे थे, बेसिकली समझ रहे थे, we know that the most federations that are formed by holding together do not give equal powers to its constituent units, means state governments. और हम उनमें से एक हैं, हम लोग होल्डिंग टुगेदर ही तो हैं, राइट।
अब होल्डिंग टुगेदर में क्या होता है, जितने भी कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट्स होते हैं, यानी जिन्हें हम स्टेट गवर्नमेंट्स भी बोल सकते हैं, यूनियन टेरिटरीज भी बोल सकते हैं, सबको इक्वल पावर नहीं मिलती है, कुछ को स्पेशल पावर्स मिलती है। आइए पहले पढ़ लेते हैं फिर डिस्कस करेंगे, इस पर क्वेश्चन भी बनेगा, पहले पढ़ते हैं फिर क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। So thus all states, all states in the Indian Union do not have identical powers. चलो आ गया है स्टेटमेंट तो क्वेश्चन देख ही लेते हैं, क्योंकि आगे बढ़ के फिर ना स्लाइड पे वापस आना पड़ेगा, तो उससे बेहतर है यहाँ डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन क्या आ सकता है हमारा, 3 marker, all states in the Indian Union do not have identical powers, explain और डिस्कस। क्वेश्चन क्या एक बार मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, ऑल स्टेट्स, 3 मार्कर आएगा, all states in the Indian Union do not have identical powers, explain. या यही क्वेश्चन दूसरे तरीके से आ सकता है, some states in India have special powers और स्पेशल प्रोविजंस, डिस्कस। अब इसे हम इसका अगर इस तरह का क्वेश्चन आएगा तो क्या करेंगे हम लोग, इंडिया में सम स्टेट्स हैं, जैसे कि हमारा आसाम हो गया, मणिपुर हो गया, मिजोरम हो गया, बेसिकली नॉर्थ ईस्ट की स्टेट्स हैं, इनको स्पेशल पावर्स दी गई। अच्छा, फिर उत्तराखंड हो गया, हिमाचल प्रदेश हो गया, इनको बेसिकली टोटल 11 स्टेट्स को, टोटल 11, 10 प्लस 1, टोटल 11 स्टेट्स को स्पेशल पावर्स या स्पेशल स्टेट्स का स्टेटस, स्पेशल स्टेट्स का स्टेटस दिया गया है। टोटल 11 स्टेट्स हैं। अच्छा, इनको स्पेशल स्टेट्स का स्टेटस क्यों दिया गया? क्योंकि ये स्टेट्स डेवलपमेंट के मामले में पीछे हैं या इनके यहाँ ज्योग्राफिकल कंडीशंस जो है उसकी वजह से स्टेट्स उतने इकोनॉमिकली एडवांस्ड नहीं है या उतने प्रोग्रेस यहाँ पे नहीं हो पाई है जितना कि अदर स्टेट्स में हुई है, इसलिए इनको हेल्प करना जरूरी था। तो सेंट्रल गवर्नमेंट इस चीज़ को डिसाइड करते हैं। इस समय करंटली टोटल 11 स्टेट्स हैं जिनको स्पेशल स्टेटस मिला हुआ है, राइट। आइए देखते हैं, आगे हम बढ़ते हैं। Some states enjoy a special status. States such as Assam north east में है, नागालैंड नॉर्थ ईस्ट में है, अरुणाचल प्रदेश आप लोग जानते हैं, and Mizoram enjoy special powers. दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं, आ, मोदी जी ने आर्टिकल 370 हटाया। इससे पहले तो जम्मू एंड कश्मीर का एक अलग कॉन्स्टिट्यूशन था, हमारे भारत का कॉन्स्टिट्यूशन तो था ही, लेकिन Jammu Kashmir, Jammu and Kashmir had its own constitution, right. अभी हाल फिलहाल में ही तो आ, हटाया गया है, इससे पहले वहां पे भी है ना। एक एग्जाम्पल ये भी हमारा, ये लिख सकते हैं आप, मेंशन कर सकते हो, earlier Jammu and Kashmir had special status, now it has been removed. अब तो उसको यूनियन टेरिटरी बना दिया गया है जम्मू एंड कश्मीर को एंड लद्दाख को, है ना। <laughs> सो इसलिए ये हो गया, हम लोगों ने देख लिया। Under certain provisions of the constitution of, ये देखिए किस किस आर्टिकल के अंडर हमें ये हम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने स्पेशल स्टेटस दिया हुआ है। Under certain provisions of the constitution of India and it is article 371। क्यों दिया गया, इसमें मेंशन है। क्यों इनको स्पेशल स्टेटस दिया गया, इसमें मेंशन है। Due to their peculiar social and historical circumstances. आप ये वन मार्कर क्वेश्चन आ सकता है कि इनको स्पेशल स्टेटस क्यों दिया गया है, तो इसको आप लोग ध्यान रखिए, peculiar social and historical circumstances की वजह से। अगला पॉइंट इसी थर्ड पॉइंट में है, these special powers are specially enjoyed in relation to, ये देखिए यहां पे आप जाके, आप अरुणाचल प्रदेश में जाके, मिजोरम में जाकर के जमीन नहीं खरीद सकते, राइट, क्योंकि वहां के जो लोकल लोग हैं उनको ये प्रोटेक्शन दी गई है, नहीं तो सब दिल्ली वाले, मुंबई वाले, लखनऊ वाले, पटना वाले जाके वहाँ होटल खोल देंगे। और वहाँ के लोग इतने, मेरे ख्याल से आ, मैं बिलिटिल नहीं कर रहा हूँ किसी के ऊपर, they are very nice people, gentleman हैं, है ना, they are not very complex people, right. <coughs> So these special powers are especially enjoyed in relation to the protection of land rights of indigenous people. Indigenous people वहाँ के नेटिव पीपल, उनकी कल्चर को बचाने के लिए, and preferential employment government services. Government services में वहाँ के लोगों को ही जॉब मिलेगी जो उस पर्टिकुलर स्टेट्स के हैं, बाहर के लोगों को जॉब नहीं मिलेगी वहाँ पे। ये जरूरी भी है, अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इस तरह का प्रोविज़न बनाया तो सोच समझ के ही बनाया होगा। एंड ये हमारी कंट्री में हर कम्युनिटी एंड हर रीजन प्रोग्रेस करेगा तभी तो हमारी कंट्री प्रोग्रेस कर पाएगी। अगर कोई कुछ रीजन बहुत आगे हो जाए, कुछ रीजन पीछे रह जाएंगे तो क्या होगा, आ, जो लोग पीछे रह जाएंगे उनमें गुस्सा आएगा, रोष आएगा, राइट। तो क्या होगा, श्रीलंका जैसे हालात होते हैं, है ना, सबका डेवलपमेंट बराबर होना चाहिए। तो चलिए हम आगे देखते हैं। सो इन पॉइंट्स को आप लोग प्लीज नोट करिए, स्पेशल अटेंशन पे करिए। The special powers specially enjoyed in relation to the, पहला क्या हो गया, प्रोटेक्शन ऑफ लैंड राइट्स, इसे हम नंबर वन टू थ्री करके लिख देते हैं। Number one land rights, number two culture, number three government jobs. ये तीनों पॉइंट्स हम जरूर देखेंगे। नाउ नेक्स्ट हम देखते हैं, Indians who are not permanent permanent residents of these states can not buy land और हाउस। <coughs> We can not buy land और house in Assam, Mizoram, Arunachal Pradesh and और भी स्टेट्स हैं ऑफ दी स्टेट्स। हाँ, similar special provisions exist for some other states also. कुछ और स्टेट्स भी हैं, इसमें जो नहीं लिखा है लेकिन मैं बता दूं, उत्तराखंड एंड हिमाचल प्रदेश भी को भी स्पेशल स्टेटस मिला है क्योंकि उनकी ज्योग्राफिकल कंडीशंस ऐसी है ताकि वो भी डेवलपमेंट के मामले में अदर स्टेट्स के बराबर आ पाएँ। But I am not sure कि उत्तराखंड एंड हिमाचल में हम लैंड खरीद सकते हैं, नहीं खरीद सकते हैं, मुझे पक्का पता है। हम उत्तराखंड, उत्तराखंड एंड हिमाचल को स्पेशल स्टेट का दर्जा मिला हुआ है, बट वहाँ हम लैंड खरीद सकते हैं। But I am quite sure कि अरुणाचल, मिजोरम, आसाम एंड नागालैंड में यहाँ पे हम लोग लैंड नहीं खरीद सकते हैं। बेसिकली हम लोग क्या कोई भी नहीं खरीद सकता जो उस स्टेट का नेटिव नहीं है। <clears throat> आइए देखते हैं, अब हम लोग नेक्स्ट स्लाइड पे चलेंगे। क्वेश्चन हम लोगों ने डिस्कस कर ही लिया था। Now will move to the next slide and next slide talks about, हाँ, जो हम लोग अभी डिस्कस कर रहे थे कि some states enjoy special powers, तो एक उसमें तो एक तीसरा पॉइंट जो हम लोगों ने पिछली स्लाइड में पढ़ा कि भाई इन स्टेट्स में आ, कोई बाहर का जो पर्सन होगा जो नेटिव नहीं होगा वो लैंड या हाउस नहीं परचेज कर सकता है ना। उसके अलावा उसमें एक ये पॉइंट जो हमारा फोर्थ पॉइंट है ये भी मेंशन करना बहुत जरूरी है। थ्री मार्कर में आएगा तो हम थ्री मार्कर में आएगा तो ये लिखना भी बहुत जरूरी है, हमारा जो फोर्थ पॉइंट है, because this point talks about union territories. अब हमारे यहाँ टोटल एट यूनियन टेरिटरीज हैं, बट आपको पता होगा कि तीन यूनियन टेरिटरीज, तीन यूनियन टेरिटरीज ऐसी हैं कि जिसमें स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली भी है और चीफ मिनिस्टर भी है, ओनली तीन। यानी जिस तरीके से सारे स्टेट्स बराबर नहीं है उसी तरीके से सारी यूनियन टेरिटरीज भी बराबर नहीं है। अब जैसे दिल्ली है, दिल्ली में दिल्ली के चीफ मिनिस्टर हैं, दिल्ली में चीफ मिनिस्टर हैं, राइट, और पुदुचेरी के चीफ मिनिस्टर हैं, एक और स्टेट है वो मुझे याद नहीं आ रहा है, अभी याद आया तो बता दूंगा। <laughs> आइए देखते हैं। There are some units of the Indian Union which enjoy very little power. Some un- units of Indian Union, it talks about union territories. Total कितनी यूनियन टेरिटरीज? 8। <laughs> देखते हैं। These are areas. अच्छा, ये यूनियन टेरिटरीज होती क्या है? यूनियन टेरिटरीज ऐसी एरियाज हैं जो एरिया में बहुत, ऐसी ज्योग्राफीज हैं जो एरिया में बहुत छोटे हैं, राइट। लेकिन अब सवाल ये उठता है अगर बहुत छोटे हैं तो जो एडजेसेंट स्टेट्स हैं, नेबरिंग स्टेट्स, उनके साथ मर्ज कर दो। नहीं किया जा सकता था। क्यों? क्योंकि वहां की लैंग्वेज अलग है, कल्चर अलग है।
और भी ज्योग्राफी अलग है। इन सब बातों को ध्यान में रख करके उनको जो एग्जिस्टिंग नेबरिंग स्टेट्स हैं उनके साथ मर्ज नहीं किया जा सकता था। आइए देखते हैं, these are areas which are too small to become an independent state, बहुत छोटे हैं, which could not be merged with any of the existing states. अब देखते हैं यूनियन, जैसा कि हम लोग बताएं यूनियन टेरिटरीज टोटल 8 हैं। These areas are like Chandigarh, Lakshadweep, the capital city of Delhi are called union territories. These territories do not have the powers of state. कैसे? दिल्ली के चीफ मिनिस्टर न्यूज में आता रहता है, कहते हैं कि भाई हम दिल्ली को क्राइम फ्री कर देंगे अगर हम आप दिल्ली पुलिस हमें दे दो। अब आप लोग जानते हैं यूपी की अपनी पुलिस है, बिहार की अपनी पुलिस है, महाराष्ट्र की अपनी पुलिस है, लेकिन दिल्ली की अपनी पुलिस नहीं है। क्यों? क्योंकि दिल्ली एक यूनियन टेरिटरी है। यूनियन टेरिटरी तो चंडीगढ़ भी है, लेकिन चंडीगढ़ का चीफ मिनिस्टर नहीं है, राइट। तो यूनियन टेरिटरीज में भी पावर्स का इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं हुआ जैसा कि स्टेट्स में नहीं हुआ है, राइट। तो अगर वो क्वेश्चन आता है कि इंडियन जितने भी इंडियन स्टेट्स हैं सारे के पास आइडेंटिकल पावर नहीं है, एक्सप्लेन करिए, तो आप स्टेट्स का भी दिखाइए आप लोग, उसमें बताइए कि जो 11 स्टेट्स हैं उनको स्पेशल स्टेट्स का स्टेटस मिला हुआ है, उसमें 11 का पूरा नाम देने की जरूरत नहीं है। जितने हमारा जैसे कि नागालैंड दिया हुआ था, मिजोरम दिया हुआ था, अरुणाचल प्रदेश दिया हुआ था, आसाम दिया हुआ, आप लोग इतना ही लिखिए और बता दिए कि वहाँ पे लैंड और हाउस आउटसाइडर नहीं परचेज कर सकते, वहाँ की स्टेट गवर्नमेंट की जॉब्स में आउटसाइडर अप्लाई नहीं कर सकते, नौकरी नहीं ले सकते। ऐसा इसलिए किया गया ताकि उनकी वहाँ पे उनकी लैंड राइट्स को प्रोटेक्टेड रखने के लिए, वहाँ की कल्चर को बचाने के लिए, है ना, इसलिए ऐसा किया गया है। आप लोग इसे मेंशन कर सकते हैं। बेसिकली पिछला वाला जो थर्ड पॉइंट था और ये फोर्थ पॉइंट, दोनों को आप दिखा सकते हैं कि भाई न तो सारे स्टेट्स को इक्वल पावर है और न ही सारे यूनियन टेरिटरीज को इक्वल पावर है। यूनियन टेरिटरीज 8 हैं, उसमें से 3 में चीफ मिनिस्टर भी होते हैं और लेजिस्लेटिव असेंबलीज होते हैं, बाकी 5 में चीफ मिनिस्टर्स नहीं होते, उसमें एलजी होते हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर, और सेंट्रल गवर्नमेंट डायरेक्टली उन पे आ, उनका एडमिनिस्ट्रेशन को आ, देखती है, है ना। <laughs> चलिए आगे बढ़ते हैं। नाउ फिफ्थ पॉइंट हमारा sharing of power between the. अब अगर इस इस वाले के जो हम लोगों ने अभी हम लोगों ने जो अभी तीसरा जो हम लोगों ने अभी तीसरा और चौथा पॉइंट पढ़ा, अगर हम इसको देखें तो इसके हिसाब से भी इंडिया एक फेडरल कंट्री है। क्यों? क्योंकि हम लोगों ने पढ़ा था India, what type of federation India is, India is holding together.
और होल्डिंग टुगेदर में हम लोगों ने देखा था कुछ कॉन्स्टिट्यूएंट्स यूनिट्स को स्पेशल पावर्स मिले होते हैं और पावर्स का और कुछ कॉन्स्टिट्यूएंट्स यूनिट्स को स्पेशल स्टेटस मिला होता है, सब इक्वल नहीं होते हैं। आप लोग देखिएगा जो होल्डिंग टुगेदर का जो फीचर है आप लोग पढ़िएगा, लास्ट फीचर यही है। आइए देखते हैं पांचवा <laughs> फिफ्थ पॉइंट देखते हैं, sharing of power between the union government and the state governments is basic to the structure of the constitution. याद आ रहा है जो हम लोगों ने अभी लेक्चर की शुरुआत में पढ़ा था कि जो F fundamental provision of the constitution है, यानी हमारी कॉन्स्टिट्यूशन का जो फंडामेंटल प्रोविजन है that can not be changed unilaterally. अकेले ना तो यूनियन गवर्नमेंट चेंज कर सकती है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के जो बेसिक प्रिंसिपल्स हैं, ना तो स्टेट गवर्नमेंट तो कर ही नहीं सकती, राइट। आइए देखते हैं इसे, फिर बाद में डिस्कस करेंगे। <clears throat> It is not not easy not easy to make changes to this power sharing arrangements. जो कॉन्स्टिट्यूशन में पावर शेयरिंग अरेंजमेंट है वो इजीली चेंज नहीं किया जा सकता। The parliament can not on its own change this arrangement. जो पावर शेयरिंग का अरेंजमेंट है, यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट, है ना, <clears throat> any change to it has to be first passed by, ध्यान दीजिए, both the houses of parliament, यानी लोकसभा से भी पास होना चाहिए, राज्यसभा से भी पास होना चाहिए, और कितना होना चाहिए वो, एटलीस्ट टू थर्ड मेजोरिटी, जो कि आसान नहीं है। टू थर्ड मेजोरिटी इस समय तो आसान है, हमेशा आसान नहीं है, इस समय आसान है, इस समय की जो गवर्नमेंट है उसके लिए आसान है, लेकिन आ, पिछले कुछ डिकेट्स में देखा जाए तो उस समय की उन सभी गवर्नमेंट्स के लिए आसान नहीं था। <clears throat> फोर्थ पॉइंट हम देखते हैं, then it has to be, अभी तो ये हो गया पार्लियामेंट, हम लोगों ने क्या देखा, लोकसभा एंड राज्यसभा दोनों टू थर्ड की मेजोरिटी से पास होना चाहिए। उसके बाद अभी पूरा नहीं होगा, अभी पावर शेयरिंग अरेंजमेंट में चेंज नहीं हो सकता, क्या होना चाहिए, it has to be approved, ratified means approved, it has to be approved by half of the state governments, half of the state legislative assemblies. आइए देख लेते हैं। <laughs> It has, then it has to be ratified, भाग गया भाई ये तो, it has to be, it has to be ratified, let us see, it has to be, yes, ये भाग गया था, ये आ गया, हम्म, देखते हैं, it has to be ratified by the legislatures of at least half of the states, यानी जो कॉन्स्टिट्यूशन पावर शेयरिंग का अरेंजमेंट है अगर उसमें कोई चेंज किया जाना है तो both the houses of parliament, Rajya Sabha and Lok Sabha से टू थर्ड मेजोरिटी से पास होना चाहिए। उसके बाद हाफ ऑफ the states की भी अप्रूवल चाहिए होगी, तभी इसमें पावर शेयरिंग अरेंजमेंट में कोई चेंज हो सकता है।
चलिए इस पे भी क्वेश्चन बन सकता है, टू मार्कर क्वेश्चन आ सकता है कि power sharing arrangement can not be unilaterally change, comment. तो आप लोग ये पॉइंट दिखा देना कि भाई लोकसभा राज्यसभा two third majority, half of the states की मेजोरिटी चाहिए होगा, तभी कोई पावर शेयरिंग अरेंजमेंट चेंजेस हो सकते हैं। <coughs> नाउ अब हम लोग देखते हैं सिक्स्थ पॉइंट क्या है। सिक्स्थ पॉइंट है हमारा, हाँ, जो हम लोगों ने पिछला पढ़ा कि अगर हम उसको फेडरलिज्म के पैरामीटर पे अगर देखें तो क्या हमारा, हमारी कंट्री फेडरल कंट्री है? यस, बिल्कुल है, क्योंकि हम लोगों ने पढ़ा था कि जो फंडामेंटल प्रिंसिपल्स हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के वो यूनिलेटरली चेंज नहीं हो सकते। ये it is also key feature of the federalism. अब सिक्स्थ फीचर देखते हैं। सिक्स्थ फीचर क्या है हमारा? The judiciary plays an important role in overseeing the implementation of constitutional provisions and procedures. हम लोगों ने क्या पढ़ा था चौथे पॉइंट पे हमारा क्या था, जो अभी हम लोग जब की फीचर्स लर्न कर रहे थे three plus two plus two के फॉर्मूले से, तो उसमें था ना चौथा हमारा यही तो था, fund F P fundamental provisions can not be change unilaterally, चौथा था। पांचवा हमारा क्या था? कोर्ट्स। कोर्ट्स क्या करेंगी, कोर्ट्स का क्या रोल होता है? कोर्ट्स यानी सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स का रोल होता है कि अगर state government and central government के बीच में, पहला तो सबसे मेन उनका काम होता है, मेन काम होता है सुप्रीम कोर्ट का कि interpret the constitution and powers of the union government and central government. अगर सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट आपस में लड़ बैठती हैं, कहती नहीं जी इस टॉपिक पे तो मैं हमें पावर मिला है, सब इस सब्जेक्ट पर पावर मैं बनाऊंगा, सॉरी लॉ मैं बनाऊंगा, या इस सब्जेक्ट पे लॉ मैं बनाऊंगा, तो फिर सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स आएंगे, कहेंगे नहीं भाई लड़ो मत, हमें देखने दो, हम बताते हैं आपको इस पे लॉ बनाना है कि आपको बनाना है, राइट। तो अगर उस क्राइटेरिया को देखें तब भी उसको, उस क्राइटेरिया को भी हमारी कंट्री बेसिकली उस फेडरलिज्म को, उस फीचर को भी हमारे ये फुलफिल करता है। The judiciary plays an important role in overseeing the implementation of constitutional provisions and procedures, यानी कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो किया जाना जरूरी है। इसको इंश्योर कौन करेगा? Supreme Court and high courts. In case of any dispute, any dispute, any dispute about the division of powers between central government and state governments among many state governments, Supreme Court से सॉल्व करेगा। <coughs> Supreme Court will make the decision. अब सेवेंथ क्या है? The union state, the union and state governments have the power to raise resources. हम लोगों ने जो सिक्स पॉइंट पढ़ा था, क्या पढ़ा था? S O, S O R, sources of revenue. Her level की गवर्नमेंट के सोर्सेज ऑफ रेवेन्यू क्या होंगे, ये भी कॉन्स्टिट्यूशन में स्पेसिफाइड है। अब जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट इनकम टैक्स तो कलेक्ट करती है, लेकिन उसमें स्टेट्स का भी शेयर होता है, राइट।
So the union and state governments have the power to raise resources by levying taxes in order to, भाई बिना पैसे के काम थोड़ी होगा, जो गवर्नमेंट की इतनी बड़ी मशीनरी है, इतने ढेर सारे गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ हैं, राइट, तो बिना फाइनेंस को, बिना रोकड़े के तो कहीं नहीं काम चलता ना। सो कॉन्स्टिट्यूशन में ऑलरेडी अरेंजमेंट बनी है कि भाई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के इनकम के क्या सोर्सेस होंगे, स्टेट गवर्नमेंट्स के क्या सोर्सेस होंगे, इवन लोकल गवर्नमेंट्स के क्या सोर्सेस होंगे, म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन जो आप पार्किंग करते हो अपनी गाड़ियों की, आप लोग लोकल मार्केट्स में जाइए, स्पेशली सिटीज़ में, आई थिंक टाउन्स में भी लगता है, ये जो पार्किंग स्पेसेस होते हैं उनकी बिड करी जाती है, उनकी नीलामी होती है, तो उन, उन ये पार्किंग स्पेसेस का पैसा कहाँ जाता है? लोकल लोकल गवर्नमेंट्स कॉरपोरेशंस को जाता है। जो लोग सिटीज़ में हैं, आप कहीं ऐसी जगह पार्किंग कर दीजिए जहाँ पे पार्किंग अलाउड नहीं है। तो बेसिकली मैं ये समझाना चाह रहा हूँ कि जो लोकल गवर्नमेंट्स हैं उनके भी रेवेन्यू कहाँ से आएगा, इसके भी अरेंजमेंट है, <laughs> है ना। और हाउस टैक्स से तो मैं भूल ही गया, जो हम लोग प्रॉपर्टी टैक्स देते हैं, हाउस टैक्स जो देते हैं उस लोकल सेल्फ गवर्नमेंट यानी म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन को ही तो जाता है। तो ये sources of revenue state government को भी, स्टेट गवर्नमेंट्स का, जैसे हम लोगों ने पिछली वीडियो में डिसाइड किया, डिस्कस किया था कि भाई हम जब गाड़ियाँ खरीदते हैं तो जो रोड टैक्स होता है वो स्टेट गवर्नमेंट के पास ही तो जाता है। तो बेसिकली ये भी हमारा क्लियर होगा। आई होप आप लोगों को समझ में आया। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं ये लेक्चर कैसा लगा। Thank you so much.